अस्सलाम वालेकुम, hello everyone, welcome to my channel.
Food and health.
आज मैं आपसे aloo methi की सब्ज़ी की रेसिपी शेयर करूंगी और इस रेसिपी की ख़ास बात यह है कि ये बिल्कुल भी कड़वी नहीं लगती है, ये खाने में बेहद टेस्टी लगती है और बहुत बेसिक से Ingredients पे बनके ये तैयार होती है। और गारंटी है इस बात की, एक बार अगर आप इस रेसिपी को बना लेंगे तो हर बार aloo methi की सब्ज़ी इसी रेसिपी से बनाना चाहेंगे। तो चलिए इसी को बनाना स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले कढ़ाई में three to four tablespoon oil ले लेना है। मैं मस्टर्ड ऑयल में बना रही हूँ, प्रेफरेबली इसको मस्टर्ड ऑयल में बनाएं, उसमें भी ये बहुत टेस्टी बनती है। फिर वन पिंच इसमें हींग डालें और वन टीस्पून इसमें ज़ीरा डालें। जब ये दोनों चीज़ अच्छे से क्रैकल हो जाएं गरम तेल में, फिर उसके बाद हम इसमें कुछ चॉप्ड चीज़ें डालेंगे जो कि इस तरह से हैं। एक इंच अदरक का टुकड़ा है जिसको मैंने फाइनली चॉप कर लिया है और दस से बारह कलियां लहसुन की हैं, उसको भी फाइनली चॉप किया है। इसमें आप अदरक लहसुन का पेस्ट भी डाल सकते हैं, लेकिन चॉप किए हुए मसालों का टेस्ट अलग आता है, तो इस तरह से आप डालें। और दो सूखी लाल मिर्च हैं, इसके मैंने सीड्स निकाल दिए हैं, इनको बीच में से तोड़ के डाल दें। और उसके बाद ये दो मीडियम साइज़ की अनियन है जिसको मैंने रफली चॉप कर लिया है और इसको भी इसमें ऐड कर दिया है। अब थोड़ा सा हम इसको भूनेंगे, बहुत ज़्यादा नहीं, लेकिन इतना भूनेंगे कि थोड़ी सी प्याज ट्रांसलूसेंट हो जाए। उसके बाद इसमें वन फोर्थ टी स्पून अब हल्दी ऐड कर देंगे और इसको भी थोड़ा सा चला करके भून लेंगे। जैसे ही हल्दी थोड़ी मिक्स हो जाएगी और भुन जाएगी, फिर आधा किलो आलू छील करके धो करके इस तरह से मैंने काट लिए, एक आलू से चार हिस्से करके, और इसको इसमें ऐड कर देना है। और आलू को धो करके छन्ने में रख देना है ताकि इसमें कोई ज़्यादा मॉइस्चर ना रहे। दो स्लिट करके ग्रीन चिलीज़ भी ऐड कर देनी है और इसमें ये मैंने one teaspoon red chilli flakes डाल दिए हैं। इन सबको डाल के बहुत अच्छे से मिक्स देना है। अब हमने जो प्याज है और लहसुन और अदरक है उसको कम भुना था, क्योंकि अब आलू के साथ वो और भुन जाएगा और उससे आलू में बहुत ही बेहतरीन फ्लेवर आने वाला है। तो इसको ढक देंगे, तब तक ढक के पकाएंगे जब तक हमारे आलू थोड़े से टेंडर हो जाएं, सॉफ्ट हो जाएं। इसको मिक्स दो एक बार बीच बीच में चलाते रहेंगे, करते रहेंगे और हम थोड़ी देर बाद इसको चेक भी करेंगे। जब हमें लगेगा कि हमारे आलू 80 टू 90 परसेंट गल गए हैं, तब इसमें एक टोमेटो को रफली चॉप करके और उसमें वन टीस्पून salt के साथ उसको ऐड करेंगे। इसको फिर अच्छे से मिक्स देंगे। अब थोड़ा सा इसके साथ पकाएंगे, हंड्रेड परसेंट कुक हो जाएंगे ये सब इन्हीं मसालों के साथ। तो आलू को पहले पकाना है, पहले सॉफ्ट करना है, क्योंकि मेथी में बहुत ज़्यादा टाइम नहीं लगता है, लेकिन इस तरह से बनाने से बहुत ही बेहतरीन फ्लेवर आता है। ये मैंने भुना ज़ीरा पाउडर भी डाल दिया है वन टीस्पून। आप चाहें तो हाफ़ टी स्पून garam masala भी ऐड कर सकते हैं। और उसके बाद ये मैंने नॉर्मल जो रेड चिली होती है वो डाली है। पहले चिली फ्लेक्स डाले थे, अब ये मैंने कश्मीरी रेड चिली पाउडर डाला है। इससे कलर भी अच्छा आएगा और हमारी सब्ज़ी तीखी भी नहीं होगी। बस इसको थोड़ी देर और ढक के पकाऊंगी और इसको इस तरह से चेक कर लूँगी कट करके। इससे मुझे आइडिया हो जाएगा कि कितने और देर इसको ढकना है, मुश्किल से पाँच। और मैं इसको ढक के रख दूँगी और उसके बाद फिर इसको चेक करते हैं।
अब लगभग आलू हमारे गल गए हैं। मैं ढक्कन इसका खोल के देख लेती हूँ। ये देखिए और कितना बेहतरीन टेक्सचर इस पे आया है। ये आधा किलो ही मेथी है जिसको मैंने इसके मोटे वाले स्टेम हटा करके ऊपर वाले लीव्स के साथ बारीक वाले स्टेम रख लिए थे। इसको वॉश करके अच्छे से स्ट्रेनर में रख दें और इसमें मॉइस्चर नहीं रहे, इसको टाइम से ही धो के रख दीजिए, बिल्कुल ये सूखी होनी चाहिए। अगर इसमें मॉइस्चर रहता है तो उससे हमारी मेथी कड़वी हो जाती है, तो इसलिए मेथी की सब्ज़ी हमारी कड़वी ना बने। मेथी को टाइम से धो करके अच्छे से सुखा लीजिए पत्तों को, फिर फाइनली उसको चॉप कर लीजिए। अब हमें क्या करना है, इन पत्तों को इस तरह से रख के थोड़ी देर ढक देना है। इससे थोड़ी ही देर में जब ये सॉफ्ट हो जाएंगे तब हम इनको चलाएंगे और इसमें जो सब्ज़ी का अपना मॉइस्चर है वो आलू में नीचे की तरफ चला जाएगा और उससे मेथी का फ्लेवर आलू में भी बहुत अच्छे से एब्जॉर्ब हो जाएगा और खाने में फिर आलू में मेथी का बराबर टेस्ट आएगा और ये सब्ज़ी बहुत ही बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनती है। एक बार आप इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करें। आई होप आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगी होगी। अच्छी लगी तो इसे लाइक शेयर करें अपनों के साथ और चैनल अगर अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। ये देखिए इस तरह से मैं इसको आलू को चेक कर लूँगी। हंड्रेड परसेंट ये बिल्कुल कुक हो गया है। पत्ते भी काफ़ी हद तक गल गए हैं, लेकिन अब यहाँ पे इम्पॉर्टेंट स्टेप है कि हमारी सब्ज़ी कड़वी ना हो, उसके लिए पाँच से सात मिनट आप इसको खुला करके थोड़ा पकाएं। जो इसमें मॉइस्चर है थोड़ा सा इसको सुखाना है। अगर इसमें मॉइस्चर रह जाएगा तो उससे इसमें कड़वाहट रहती है। तो थोड़ी देर इसको इस तरह से पकाएं ताकि इसका सारा मॉइस्चर उड़ जाए। थोड़ी देर ऐसी छोड़ दें, फिर इसकी प्लेटिंग कर लें। ये देखिए कितना बेहतरीन इसका कलर आया है और ये बहुत अच्छी लग रही है सब्ज़ी। हल्दी बहुत ज़्यादा नहीं डलती है क्योंकि ग्रीन्स में थोड़ी हल्दी कम ही अच्छी लगती है, तो बस थोड़ी ही सी ही डालें और इस तरह से इसको आप गार्निश कर सकते हैं हरा धनिया पत्ता से। और आप इसको रोटी के साथ, पराठे के साथ, जैसे आपका दिल चाहे वैसे इंजॉय करें। आप चाहे इसको ब्रेकफास्ट में खाएं, चाहे आप इसको लंच या डिनर में खाएं। ये एक बेहतरीन रेसिपी है, सीजनल, इसको ज़रूर ट्राई करें और मेरे साथ अपना फीडबैक शेयर करें। फिर मिलती हूँ आपसे ऐसे ही कोई और सीजनल रेसिपी के साथ। तब तक अपना ख्याल रखें। अल्लाह हाफिज़।